Hello students, welcome to wifistudy which is the part of Unacademy. तो आप सभी का स्वागत है। जल्दी से ही सभी सेशन से जुड़ जाइएगा, साथ ही इस सेशन को बाकी स्टूडेंट्स के साथ में शेयर भी कर दीजिएगा कि भाई वह सभी भी क्लास से यहाँ पर जुड़ जाएं, ठीक है। एंड एक बार जरा आप सभी मुझे कमेंट्स करके बता दीजिएगा कि भाई सभी चीज़ें सही हैं। सो हम लोग फिर क्लास को यहाँ पर स्टार्ट करते हुए चलते हैं। फटाफट से एक बार सभी कमेंट्स करके बता दीजिएगा। थोड़ा सा लेट हो गए हैं बट फटाफट से इस ओके, कोई नहीं, हम लोग क्लास को यहाँ पर जल्दी से ही शुरू कर लेंगे। चलिए एक बार बता दीजिएगा मुझे कि भाई सभी चीज़ें सही हैं, सो फिर हम लोग क्लास को यहाँ पर फटाफट से जल्दी से ही शुरू करते हुए चलते हैं। चलिए चलिए बताइएगा, बन गया ओके। सो शुरू करते हैं फटाफट से। आप सभी यहाँ पर भाई अपना आंसर करते हुए चलिएगा कि क्या हमारा आंसर जो कि है अपना यहाँ पर जाएगा। एक मिनट बस मैं फाइल और लगा लेती हूँ, ठीक है। अभी आप लोगों के मॉक टेस्ट स्टार्ट हो चुके हैं, तो सभी के सभी जो मॉक टेस्ट के क्वेश्चंस के जो कि आंसर्स हैं उनका आंसर करने के लिए ट्राई कीजिएगा, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पे आपको क्वेश्चन में बताना है आंसर करके कि क्या आप लोगों का जो कि आंसर है वह यहाँ पर जाएगा। फटाफट से चलिए भाई क्वेश्चन में आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे। चलिए, तो पूछा गया है कि आपको ये बताना है कि भारत के जो कि दूसरे उपराष्ट्रपति यहाँ पर रहे हैं यह कौन है, बताइए। देखो, अगर हम सर्वपल्ली राधाकृष्णन की बात कर लेते हैं तो यह देश के सबसे पहले वाइस प्रेसिडेंट यहाँ पर रहे हैं। वाइस प्रेसिडेंट सबसे पहले देश के वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं एंड सेकंड नंबर के यह देश के प्रेसिडेंट भी यहाँ पर रहे हैं, ठीक है, याद रखिएगा। इसके साथ ही अगर हम बात करें सेकंड नंबर के वाइस प्रेसिडेंट की तो यह है डॉक्टर जाकिर हुसैन। डॉक्टर जाकिर हुसैन की बात कर लेते हैं तो यह देश के थर्ड नंबर के प्रेसिडेंट भी रहे हैं। सबसे पहले अपने कार्यकाल के दौरान, अपने कार्यकाल के दौरान इनकी डेथ हो गई थी और यह देश के सबसे पहले की एकमात्र राष्ट्रपति भी हैं जिनकी की अपने कार्यकाल के दौरान देहांत हो गया था। इसके साथ ही देश के यह सबसे पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट भी हैं। क्या हो जाएगा, देश के सबसे पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट भी रहे हैं। क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका जो आंसर है वह हमारा जाएगा थर्ड ऑप्शन। क्लियर है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं द नेक्स्ट यहाँ पर अगले क्वेश्चन में, इसमें आंसर करने के लिए ट्राई कीजिएगा। जयप्रकाश नारायण की अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, बिल्कुल पीडीएफ के लिए मैं लास्ट में बता दूंगी कि आपको पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी। आप पहले पढ़ाई छोड़ करके पहले पीडीएफ के ऊपर ही चर्चा की जाए।
मैं आपको एक बार लास्ट में बता दूंगी कि पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगी, ठीक है। फिलहाल क्वेश्चन का जरा आंसर करने के लिए ट्राई कीजिएगा। जयप्रकाश नारायण की अगर हम बात कर लेते हैं तो जनरली इन्हें किस नाम से जाना जाता है? राजश्री, दीनबंधु, लोकनायक या फिर देशबंधु के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल सही बात है। इनकी अगर हम बात कर लेते हैं तो भाई इन्हें लोकनायक के नाम से जाना जाता है जयप्रकाश नारायण को। The next है कि भारत में प्रथम पूर्ण जनगणना जो की है यह कब हुई थी? आंसर कीजिएगा। सबसे पहली जो कि भारत में पूर्ण जनगणना है यह कब हुई थी, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या बन जाएगा आपका आंसर। चलिए, सो सबसे पहले देखो, भारत में सबसे पहले जो जनगणना की गई थी यह कब की गई थी? 1882 में यहाँ पर की गई थी, ठीक है, याद रखिएगा, जिसमें कि लॉर्ड मेयो के समय पर, लॉर्ड मेयो के समय पर यहाँ पर भारत में सबसे पहली जनगणना जो की है यहाँ पर की गई थी 1872 में, 1872 में की गई थी, ठीक है। इसके बाद जो पूर्ण जनगणना भारत में की गई थी यह 1881 में की गई थी और यह लॉर्ड रिपन के समय पर की गई थी, याद रखिएगा, ठीक है। जिसके बाद से हर 10 वर्ष के अंतराल में भारत की जनगणना का आयोजन किया जाने लगा। लास्ट टाइम की अगर हम बात कर लेते हैं तो लास्ट टाइम भारत की जो कि सेंसस है यह 2011 में यहाँ पर की गई थी, जो कि ओवरऑल भारत की फिफ्टींथ नंबर की सेंसस थी, याद रखिएगा। और अगर इंडिपेंडेंस इंडिया की बात कर लेते हैं तो यह सेवंथ नंबर की सेंसस थी। The next है हमारा कि भाई निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री के अनुसार ध्रुव सेन, ध्रुव सेन जो कि है यह द्वितीय, ध्रुव सेन द्वितीय प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में हर्ष की सभा में शामिल हुआ था। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए फटाफट से आंसर करके यहाँ पे बताएंगे कि क्या आपका जो कि आंसर है यह यहाँ पर जाएगा। चलिए बताएंगे सभी के सभी कि यह कौन था। चलिए क्या हो जाएगा, सो यह था कौन, हेन तसांग। क्या हो जाएगा, हेन तसांग, ठीक है, याद रखिएगा। इत्सिंग भी इसके शासनकाल के दौरान यहाँ पर आया था, लेकिन हेंग सांग ने सबसे ज्यादा समय जो कि है हर्ष के दरबार में यहाँ पर बिताया था, ठीक है, याद रखिएगा। जो कि एक चाइनीज, क्या हो जाएगा कि भाई यह एक चाइनीज ट्रैवलर था, चाइनीज ट्रैवलर था, चाइनीज यात्री था। फाहियान की बात कर लेते हैं तो यह देश में सबसे पहला चाइनीज ट्रैवलर था जो कि भारत में आया था, ठीक है। और यह किसके शासनकाल में, तो भाई यह है चंद्रगुप्त, क्या हो जाएगा, चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में यह आया था, ठीक है। क्लियर है चीजें। चलिए फिर आगे बढ़ चलते हैं। The next यहाँ पर देखिएगा कि भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में अरेबिका कॉफी उगाई जाती है, आंसर कीजिएगा। भारत में मात्र 4 से 5 प्रकार की ही जो कॉफी है इनका उत्पादन किया जाता है, कॉफी का प्रोडक्शन किया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है, भारत में। और भारत में सबसे पहला जो कि फर्स्ट प्लांट है, फर्स्ट प्लांट कॉफी का जो भारत में लगाया गया था यह कर्नाटक राज्य में लगाया गया था। कर्नाटक राज्य में जो कि बाबा बुदान हिल्स है ना, बाबा बुदान हिल्स है, यहाँ पर सबसे पहली बार कॉफी का पौधा लगाया गया था। और प्रेजेंट टाइम में मैक्सिमम कॉफी का जो प्रोडक्शन करने वाला राज्य है राज्य है यह भी कर्नाटक राज्य है, ठीक है। और अगर भारत में कॉफी बोर्ड की बात की जाए कि कॉफी बोर्ड कहाँ पर है, अगर हम कॉफी बोर्ड की बात करते हैं कि भाई कॉफी बोर्ड कहाँ पर है, सो यह है बेंगलुरु में। क्या हो जाएगा? बेंगलुरु में है, याद रखिएगा। एंड अगर हम अरेबिका कॉफी की बात कर लेते हैं तो इसका प्रोडक्शन कहाँ पर होता है, कहाँ पर? कर्नाटक राज्य में, याद रखिएगा। और अगर टी के प्रोडक्शन की बात की जाए ना, चाय का सबसे ज्यादा जो प्रोडक्शन है यह किस राज्य में है, तो ये असम राज्य में है, ठीक है। और अगर टी बोर्ड की बात करें, टी बोर्ड यानी कि चाय बोर्ड की बात कर लेते हैं, ये कहाँ पर है, सो यह है कोलकाता में है, याद रखिएगा। इनके बारे में क्वेश्चंस आपके बनते हैं जो कि पेपर में पूछे जाते हैं। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। आंसर कीजिएगा क्वेश्चन में क्या हो जाएगा यहाँ पे कि भाई when is Indian navy day celebrated. अगर हम इंडियन नेवी डे की बात कर लेते हैं, भारतीय नौसेना दिवस, सो यह कब मनाया जाता है, जो कि अभी हाल ही में मनाया गया है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, बताइए जरा। अगर एक फरवरी की बात कर लेते हैं तो इस दिन Indian coast guard coast guard के फाउंडेशन डे के रूप में मनाया जाता है, फाउंडेशन डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। साथ ही अगर हम 15 जनवरी की बात कर लेते हैं, 15 जनवरी की, तो इस दिन इंडियन आर्मी डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा आपका, 4 दिसंबर। 4 दिसंबर को इंडियन नेवी डे के रूप में मनाया जाता है, याद रखिएगा। 8 अक्टूबर की बात कर लेते हैं तो 8 अक्टूबर जो कि है यह Indian air force Indian air force day के रूप में मनाया जाता है। क्लियर है चीजें? चलिए आगे बढ़ते हैं। द नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा कि भाई निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का वह क्षेत्र है जो अपनी समृद्धि खट्टे फलों के उत्पादन के लिए जाना जाता है, बताइए। यानी कि ये अपनी उसकी खासियत है, पॉपुलैरिटी है कि यहाँ पर आपको जो कि खट्टे फल हैं वो आपको यहाँ पर ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे। ये अफ्रीका है या फिर भूमध्य रेखीय क्षेत्र यानी कि इक्वेटो, इक्वेटोरियल रीजन है, कैरिबियन एरिया है या फिर भूमध्य सागर है। आंसर करके बताएंगे भाई क्वेश्चन में क्या हो जाएगा यहाँ पे, आंसर कीजिएगा। ये कौन सा एरिया है ये आप लोगों को बताना है, आंसर कीजिएगा। चलिए इसमें याद रखिएगा कि भूमध्य सागरीय का जो कि क्षेत्र है, भूमध्य सागरीय क्षेत्र ये कहाँ पड़ता है, तो यह है जहां पर कि अटलांटिक ओशन है। अटलांटिक ओशन की जो लोकेशन है यह है इधर नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका से लेकर के यूरोप एंड अफ्रीका के बीच में इसकी लोकेशन आती है और मेडिटेरियन सी जो यहाँ पर पड़ता है, यह कुछ अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट की ओर, वेस्टर्न कोस्ट की ओर एंड यूरोप के यूरोप के सदर्न, यूरोप के सदर्न वेस्ट एरिया की ओर इसकी लोकेशन पड़ती है मेडिटेरियन सी की। तो ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर आपको खट्टे फल का उत्पादन ज्यादा देखने के लिए मिलता है। हाँ बिल्कुल सोनू, अगर हम वर्ल्ड में कॉफी के प्रोडक्शन की बात करते हैं तो वह ब्राजील देश सबसे ज्यादा करता है। वर्तमान वर्तमान समय में वैज्ञानिक ज्ञान के अनुसार आधार पर भारत वर्तमान में आपको ये बताना है कि भाई अनुमान अगर लगाया जाए कि पृथ्वी की आयु कितनी है तो कितनी है, आंसर कीजिएगा। सभी के सभी सेशन को भी लाइक कर दीजिएगा और बताइएगा कि अगर हम बात करें कि भाई पृथ्वी की जो एज है यह कितनी है, तो जरा बताइए कि पृथ्वी की एज कितनी है। चलिए इसमें याद रखिएगा कि पृथ्वी की एज की अगर बात करें तो क्या हो जाएगा यहाँ पर लगभग चार अरब पचास करोड़ के करीब यहाँ पर इतनी उम्र है पृथ्वी की, 4.5 अरब ईयर, अरब वर्ष की एज है, याद रखिएगा, ठीक है, पृथ्वी की। क्लियर। चलिए द नेक्स्ट है कि भाई गिरते नारियल, तेज रफ्तार कारों, लुढ़कते पत्थरों और उड़ते विमानों से किस प्रकार की ऊर्जा जुड़ी हुई है, आंसर कीजिएगा। इनसे किस प्रकार की ऊर्जा जुड़ी हुई है ये आपको बताना है। अल्लू अर्जुन जो आपको बताया ना लास्ट टाइम, वही अप्रोक्स एज है पृथ्वी की, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा भाई यहाँ पर, ये आप लोगों को बताना है कि क्या आपका आंसर जो कि है यहाँ पर रहेगा फटाफट से। चलिए चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं इसके फॉर्मूले के बारे में भी याद रखिएगा रखिएगा कि काइनेटिक एनर्जी यानी कि गतिज ऊर्जा के ये एग्जाम्पल है, याद रखिएगा। साथ ही इसके फॉर्मूले की बात कर लेते हैं तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, one upon two into M V square, जहां पर कि एम जो है यह मास है यानी कि द्रव्यमान है और यह है वेलोसिटी है यानी कि क्या हो जाएगा, वेग है, ठीक है, याद रखिएगा, और यह है द्रव्यमान है। क्लियर। चलिए आगे बढ़ चलते हैं द नेक्स्ट यहाँ पर अगले क्वेश्चन में आंसर कीजिएगा। ये प्रॉपर इंग्लिश में ही क्वेश्चन है, इसको मैं स्किप कर रही हूँ, अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आंसर कीजिएगा द कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रेलिया बताएंगे। यदि हम ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल की बात, ऑस्ट्रिया की कैपिटल की बात कर लेते हैं तो ऑस्ट्रिया की जो की कैपिटल है यह क्या है, आंसर कीजिएगा। चलिए बताइए, यदि हम ऑस्ट्रिया की कैपिटल की बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, कैनबरा की बात कर लेते हैं तो भाई यह है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है, ठीक है। वियना की बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा कि यह है ऑस्ट्रिया जो कि यूरोप का एक देश है, इसकी कैपिटल है। जकार्ता की बात कर लेते हैं, क्या हो जाएगा, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, बल्कि ये अपनी नई कैपिटल इनकी बन गई है, यह है नुसंतारा, नु संतारा इनकी न्यू कैपिटल है, न्यू संतारा, ठीक है, जो कि 2024 तक पूर्ण रूप से बन जाएगी। टोक्यो की बात कर लेते हैं तो जानते ही हैं भाई जापान की कैपिटल है, ठीक है। आगे आ जाते हैं द नेक्स्ट कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में पुरुषों और महिलाओं की साक्षरता दर में अंतर सबसे ज्यादा देखा गया है, ये आप लोगों को बताना है। क्या हो जाएगा यहाँ पर, चलिए क्या आपका आंसर यहाँ पर रहेगा, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। फटाफट से आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा, चलिए बताइए। सबसे ज्यादा जो कि लिटरेसी रेट में डिफरेंस देखने के लिए मिला है, शौक के बहुत अच्छे, बाकी सभी भी बताइएगा। चलिए लिटरेसी रेट के बारे में देखो, वैसे तो अगर हम राजस्थान के लिटरेसी रेट की बात कर लेते हैं तो 6.11% यहाँ का लिटरेसी रेट है, बट यहाँ के अगर हम पुरुषों के लिटरेसी रेट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर 79.19% यहाँ का लिटरेसी रेट है। वहीं अगर हम यहाँ पर फीमेल्स की बात कर लेते हैं तो 52% इनका लिटरेसी रेट है, ठीक है, जो कि कंपेयर टू बाकी सभी राज्यों के सबसे ज्यादा डिफरेंस आपको देखने के लिए यहाँ पर मिलता है। और अगर हम मैक्सिमम लिटरेसी रेट की बात कर लेते हैं तो मैक्सिमम लिटरेसी रेट आपको कहाँ पर देखने के लिए मिलता है, राज्य केरल राज्य में देखने के लिए मिलता है, जहां पर कि 94% यहाँ पर लिटरेसी रेट है। और सबसे कम की अगर हम बात करें यानी कि वरस्ट सबसे खराब जो है लिटरेसी रेट, तो ये क्या हो जाएगा कि भाई बिहार राज्य का है, ठीक है। क्वेश्चन पर आ जाते हैं द नेक्स्ट, आंसर कीजिएगा। यहाँ पे आप लोगों को प्राइम मिनिस्टर्स के बारे में दिया गया है और यहाँ पे फाइव ईयर प्लान के बारे में आपको दिया गया है, ठीक है। तो आपको भाई इसमें ये बताना है फाइव ईयर प्लान के बारे में कि कौन से प्राइम मिनिस्टर के समय पर कौन सा फाइव ईयर प्लान जो कि है यहाँ पर चला था, बताइए। देखो अगर हम सेकंड फाइव ईयर प्लान की बात कर लेते हैं, ये आपका 1956 से लेकर के 61 तक चला था, ठीक है, जिसमें कि जवाहरलाल नेहरू की अगर हम बात कर लेते हैं तो भाई 16 इयर्स का इनका टेन्योर रहा है और देश के सबसे लंबे समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री भी रहे हैं। और इस समय पर यह देश के प्रधानमंत्री यहाँ पर थे, जो कि 1964 तक अपनी मृत्यु तक देश के प्रधानमंत्री रहे हैं जवाहरलाल नेहरू। द नेक्स्ट है मनमोहन सिंह की बात कर लेते हैं कि इलेवेंथ नंबर का जो कि फाइव ईयर प्लान है ये आप लोगों का चला था 2007 से लेकर के 2012 तक चला था, ठीक है। और इस समय पर यानी कि 2014 तक, जो कि 2004 में यहाँ पर बने थे, 2004 से लेकर के 2014 तक प्राइम मिनिस्टर रहे हैं मनमोहन सिंह, ठीक है। तो क्या हो जाएगा कि ये जाएगा आपका सी ऑप्शन के साथ में। बाकी अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका जो आंसर है यह बी ऑप्शन यहाँ पर जाएगा। सो, हमारा क्या हो जाएगा कि भाई फोर्थ ऑप्शन जो की है ये अपना सही आंसर यहाँ पे जाएगा, ठीक है।
चलिए द नेक्स्ट आगे आ जाते हैं। द नेक्स्ट क्या हो जाएगा कि किस समिति ने मौलिक कर्तव्यों का पालन न करने पर जुर्माना या फिर सजा का सुझाव दिया था कि अगर कोई अपने फंडामेंटल ड्यूटीज का पूरी सही तरह से प्रयोग नहीं करता है, पालन नहीं करता है, तो उस पर पेनल्टी या फिर उसे पनिशमेंट दिया जाना चाहिए। आंसर कीजिएगा। फंडामेंटल अगर ड्यूटीज की बात कर लेते हैं तो यह हमने रशिया देश से बोरो किए हैं, ठीक है। जिस समय पर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू किया गया था उस समय पर फंडामेंटल ड्यूटीज हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं थी, ठीक है, बल्कि इन्हें स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर, स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश पर इन्हें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया गया था, जो कि फोर्टी सेकेंड नंबर का अमेंडमेंट हुआ था 1976 में। उस समय पर इन्हें शामिल किया गया था और उस समय पर 10 फंडामेंटल ड्यूटीज को ऐड किया गया था आर्टिकल इक्यावन के ए में, ठीक है। इसके बाद एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट से जो कि 2002 में हुआ था, जिसमें कहा गया कि 6 से लेकर के 14 वर्ष तक के बच्चों को पढ़ाना उनके पेरेंट्स का कर्तव्य है, ठीक है। इसे इलेवेंथ नंबर की ड्यूटी के रूप में शामिल कर दिया गया और प्रेजेंट टाइम में आर्टिकल इक्यावन के ए में 11 फंडामेंटल ड्यूटीज को यहाँ पर शामिल किया हुआ है। ये चीज आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, ठीक है। और इसमें अगर हम बात कर लेते हैं तो स्वर्ण सिंह कमेटी ने ही कहा था कि अगर कोई व्यक्ति अपने कर्तव्यों का सही तरह से पालन नहीं करता है तो उस पर पेनल्टी या फिर उसे पनिशमेंट दिया जाना चाहिए, ठीक है। द नेक्स्ट भी अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। आंसर कीजिएगा कि सूचीबद्ध विकल्पों में से कौन सा कैंसर का एक रूप नहीं है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। यहाँ पे जो कि भाई आप लोगों को एग्जाम्पल दिए गए हैं, आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा है जो कि कैंसर का, जो कि भाई कैंसर का एक रूप नहीं है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए फटाफट से आंसर करेंगे क्या हो जाएगा। चलिए क्या आपका आंसर रहेगा, चलिए बताएंगे फटाफट से कि क्या आप लोगों का जो कि आंसर है यहाँ पर रहेगा। चलिए नहीं अनीता, कॉज मुझे इतना टाइम ही नहीं मिल पाता है इसीलिए। चलिए आंसर कीजिएगा भाई फटाफट से सभी के सभी क्या हो जाएगा। चलिए बिल्कुल सही है, जरा देखिएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा। ग्लू यहाँ पर ग्लूकोमा की बात कर लेते हैं तो ग्लूकोमा जो कि है ये आईज से हमारी माइंड को जोड़ने वाली जो कि तंत्रिका है, जो कि तंत्रिका है, तो यह ग्लूकोमा की वजह से उन्हें हार्म पहुंचता है, यानी कि क्षतिग्रस्त हो जाती हैं। तो ये आप लोगों का आईज से रिलेटेड है, ना कि यह कैंसर का एक टाइप है। तो आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का, ए ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर जाएगा। सितंबर 2022 में सितंबर 2022 में विधानसभा महिला विधायकों के लिए सुरक्षा, स्वास्थ्य, स्वच्छता और शिक्षा जैसे महिला मुद्दों पर बोलने के लिए एक दिन अलग से ही रखा गया था। तो ये किस राज्य की विधानसभा में रखा गया था, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। फटाफट से आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा, चलिए बताइए जरा कि क्या आप लोगों का जो कि आंसर है यहाँ पर हमारा जाएगा। बताएंगे भाई सभी के सभी क्या रहेगा फटाफट से। चलिए क्या आपका आंसर यहाँ पर जाएगा, चलिए बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा, सो भाई यह है उत्तर प्रदेश राज्य। क्या हो जाएगा, उत्तर प्रदेश राज्य है, याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश राज्य की जो कि विधानसभा है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, यहाँ पर वीमेन्स के फेवर में बोलने के लिए एक दिन को यहाँ पर रिजर्व किया गया है, ये बात याद रखिएगा। साथ ही अगर हम उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं तो उत्तर प्रदेश में लेजिस्लेटिव असेंबली हुआ, लेजिस्लेटिव काउंसिल की भी सीट्स हैं यहाँ पर, यहाँ पर राज्यसभा एंड लोकसभा, इन सभी की सीट्स सबसे ज्यादा है उत्तर प्रदेश राज्य में। लेजिस्लेटिव असेंबली की बात कर लेते हैं 403, लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात कर लेते हैं 403 यानी कि विधान परिषद, राज्यसभा की बात कर लेते हैं 31, लोकसभा की बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा 80 यहाँ पर सीट्स हैं। यहाँ की पॉपुलेशन की वजह से यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर जनगणना सबसे ज्यादा है और इसी वजह से यहाँ पर भाई क्या हो जाएगा कि यहाँ पर जो सीट्स हैं इन सभी की सबसे ज्यादा है, ये चीज आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या बन जाएगा यहाँ पे आपका आंसर कि निम्नलिखित में से किसने बादशाह नामा को लिखा है। आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा। चलिए किसने बादशाह नामा को जो कि है भाई यहाँ पर लिखा है, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। फटाफट से आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा, किसने लिखा है बादशाह नामा को, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है क्वेश्चन में। चलिए क्या हो जाएगा, बादशाह नामा, बादशाह नामा की बात कर लेते हैं तो यह है अब्दुल हमीद लाहौरी के द्वारा यहाँ पर लिखी गई है, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के शासन काल के दौरान यह शासन आ, मतलब शासन एक लेखक के रूप में उभरा था। तो ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका सही आंसर जाएगा। अबुल फजल की बात कर लेते हैं। अबुल फजल जो कि है यह अकबर के दरबार में रहा है, जिसने कि अकबर नामा की रचना की है, अकबर नामा की रचना की है, ठीक है, याद रखिएगा डी। चलिए क्वेश्चन पर आ जाते हैं नेक्स्ट। 25 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर, 25 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर एक आदर्श गैस के लिए एसआई इकाइयों में प्रति अणु औसत गतिज ऊर्जा जो कि है यह कितनी होती है, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, जो गतिज ऊर्जा होती है यह कितनी होती है ये आपको बताना है। फटाफट से आंसर कीजिएगा क्वेश्चन में क्या हो जाएगा। चलिए याद रखिएगा कि यह है आपका क्या रहेगा 6.17 point one seven into ten की पावर माइनस के 21 जूल। द नेक्स्ट है कि first national park establish in India, Bharat में सबसे पहला जो कि नेशनल पार्क था यह कब स्टैब्लिश किया गया था? आंसर कीजिएगा। भारत में सबसे पहला नेशनल पार्क जो कि स्टैब्लिश किया गया था यह 1936 में स्टैब्लिश किया गया था, जिसे कि भाई हेली नेशनल पार्क के नाम से यहाँ पर जाना जाता था, ठीक है। बाद में फिर इसे जिम कॉर्बेट, क्या हो जाएगा, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के नाम से जाना गया और प्रेजेंट टाइम में भी इसका नाम चेंज कर दिया गया है, इसे रामगंगा, रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है। इसकी लोकेशन की बात करें तो क्या हो जाएगा भाई, उत्तराखंड में इसकी लोकेशन है, याद रखिएगा। सो यहाँ पे आपका जो आंसर है क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन, ठीक है। इसके साथ ही काजीरंगा नेशनल पार्क की बात कर लेते हैं, यह असम में है, ठीक है। गिर नेशनल पार्क की बात कर लेते हैं, गुजरात में है, और अगर कान्हा नेशनल पार्क की बात कर लेते हैं तो मध्य प्रदेश में है। द नेक्स्ट कि समूह शून्य के तत्वों को सामान्यतः क्या कहा जाता है, बताइए, आंसर कीजिएगा। जो कि जीरो ग्रुप के एलिमेंट्स हैं, कॉमनली इनको किस नाम से जाना जाता है, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। फटाफट से आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा, किस नाम से इनको जाना जाता है। चलिए ओके, बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा, इन्हें यहाँ पर इनर्ट गैसेस यानी कि अक्रिय गैसों के रूप में इनको जाना जाता है, जो कि आपको सेकंड ऑप्शन में दिया गया है। चलिए आ जाते हैं यहाँ पर। आ, ये ना कंप्लीटली इंग्लिश में ही क्वेश्चन है, हिंदी में भी नहीं है, तो इसमें ट्राई कर लीजिएगा क्वेश्चन का आंसर करने के लिए, वैसे इतना टफ नहीं जाएगा। चलिए, एक तरफ आपको एसिड के नाम दिए गए हैं, ठीक है, एक तरफ फूड सोर्स, वो जो एसिड के फूड सोर्स हैं वो कौन कौन से सोर्स हैं ये आप लोगों को यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं सोडा वाटर में आपको कौन सा एसिड मिलता है। सोडा वाटर की बात कर लेते हैं, इसमें आपको कार्बोनिक एसिड मिलता है। कोकोनट मिल्क की बात कर लेते हैं, सो क्या हो जाएगा यहाँ पर ल्यूरिक एसिड आपको इसमें मिलता है, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे बटरिक एसिड, जो कि आपको किसमें मिलता है, यहाँ पर बटर में, हाँ क्या हो जाएगा, ये एसिड आपको बटर में मिलता है। और बाकी लास्ट क्या जाएगा आपका, मस्टर्ड ऑयल में आपको यूरिक एसिड जो कि है यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, ठीक है। यानी कि थ्री फोर टू वन क्या जाएगा आपका सही कोड यहाँ पर रहेगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, सही कोड आपको यहाँ पर रहेगा। द नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विरासत में नहीं मिलती है, आंसर कीजिएगा। कौन सी बीमारी है जो कि विरासत में नहीं मिलती है, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए फटाफट से क्वेश्चन में जल्दी से आंसर कीजिए। चलिए फटाफट से क्या हो जाएगा, चलिए बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा यहाँ पे? आ, मलेरिया। मलेरिया की बात कर लेते हैं तो मादा मच्छर के काटने से, मादा मच्छर के काटने से यहाँ पर मलेरिया होता है, जो कि किस पैरासाइट की वजह से होता है, तो यह है प्लाज्मोडियम। क्या हो जाएगा? प्लाज्मो, प्लाज्मोडियम पैरासाइट, पैरासाइट से यहाँ पर होता है, ठीक है, मलेरिया। और मलेरिया के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए 25 अप्रैल को मलेरिया दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। क्या हो जाएगा? ग्लोबल मलेरिया डे के रूप में भी यहाँ पर मनाया जाता है लोगों को जागरूक करने के लिए। इसके साथ ही हाल ही में जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मलेरिया के ऊपर रिपोर्ट जारी की गई थी, उसमें देखा गया है कि भाई अगर हम एशिया कॉन्टिनेंट की बात करें, एशिया महाद्वीप में साउथ ईस्ट जो नेशंस हैं इनमें सबसे ज्यादा जो मलेरिया के केसेस हैं वो भारत में ही हैं। भारत में 55% मलेरिया के केसेस देखे गए हैं अगर एशिया के साउथ ईस्ट एशियन नेशंस की बात की जाए तो इसमें। द नेक्स्ट है हाल ही में लोकप्रिय खिलाड़ी जिसका नाम है हर्षिका रामचंद्रन किस खेल से संबंधित है? आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा, किस खेल से भाई यहाँ पर संबंधित है, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। फटाफट से आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा सभी के सभी। इनकी अगर हम बात कर लेते हैं तो किस खेल से संबंधित है, चलिए जी क्या हो जाएगा, यह तैराकी से संबंधित है, यानी कि स्विमिंग से, ठीक है, याद रखिएगा क्या हो जाएगा, तैराकी, ठीक है। बाकी ये मलखंभ जो है ना, याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश का ये स्टेट स्पोर्ट है, स्पोर्ट है, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं। संतोष ट्रॉफी की अगर बात करें तो सेवेंटी सिक्स नंबर का जो एडिशन है यह निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया गया था। साथ ही आपको ये भी बताना है कि यह किस स्पोर्ट से रिलेटेड है और इसमें जो विनर टीम यहाँ पर रही है यह कौन रही है, आंसर कीजिएगा। इसमें जो विनर टीम रही है यह कौन सी रही है ये भी आप लोगों को बताना है और कहाँ पर इसका आयोजन किया गया था ये भी आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। फटाफट से सभी के सभी क्वेश्चन में आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा आपका आंसर संतोष ट्रॉफी के बारे में। चलिए बताएंगे क्या रहेगा। बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा कि भाई यह फुटबॉल से रिलेटेड है, क्या हो जाएगा, फुटबॉल से यह रिलेटेड है। इसका जो आयोजन है यह रियाद में किया गया था, रियाद जो कि सऊदी अरब की कैपिटल है, ठीक है, सऊदी अरब की कैपिटल है, याद रखिएगा। विनर टीम की बात करते हैं तो कर्नाटक ने अपना फिफ्थ नंबर का टाइटल जीता है। इससे पहले कर्नाटक इसे चार बार जीत चुका है और इस बार इसने पांचवें नंबर का यहाँ पर जीता था, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। अब इसमें रनर अप की बात कर लेते हैं, किसे हरा करके जीता था, क्योंकि एग्जाम में रनर अप के लिए भी पूछा जाता है। तो याद रखिएगा कि इन्होंने मेघालय, मेघालय की टीम को हरा करके इसे जीता है, ठीक है। ये सभी कॉमन चीजें हैं जो आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं।
इसलिए जितनी बार इन चीजों को रिपीट करोगे, कौन से नंबर का एडिशन हुआ, कहां पर आयोजित किया गया था, कौन विनर टीम रही थी, रनर कौन टीम रही थी, तो वो सभी चीजों को कवर कीजिएगा। द नेक्स्ट आ जाते हैं कि वे निम्नलिखित में से किस संवैधानिक निकाय की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए, किसकी स्थापना जो की है यहाँ पर की गई है 25 जनवरी 1950 में। आंसर करेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा फटाफट से, क्या आपका आंसर जो की है यहाँ पर जाएगा। चलिए चलिए बताएंगे सभी के सभी क्या हो जाएगा यहाँ पर। बिल्कुल इजी है। 25 जनवरी की अगर हम बात कर लेते हैं तो 25 जनवरी को क्या मनाया जाता है, नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाया जाता है। नेशनल वोटर्स डे के रूप में भारत में मनाया जाता है, यानी कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि 25 जनवरी 1950 में ही भारत के चुनाव आयोग का गठन किया गया था। क्या हो जाएगा, भारत के चुनाव आयोग का गठन किया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। इससे रिलेटेड अगर हम आर्टिकल की बात कर लेते हैं तो आर्टिकल 324 के तहत में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का गठन किया जाता है। प्रेजेंट टाइम में यदि हम चीफ ऑफ इलेक्शन कमीशन की बात कर लेते हैं तो कौन है, यह है राजीव कुमार। क्या हो जाएगा, राजीव कुमार है, ठीक है, याद रखिएगा। सबसे पहले जो मुख्य चुनाव आयुक्त रहे हैं यानी कि चीफ ऑफ इलेक्शन कमीशन रहे हैं, ये कौन रहे हैं, तो यह रहे हैं सुकुमार सेन। क्या हो जाएगा, सुकुमार सेन यहाँ पर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं क्वेश्चन पर कि भाई मटुआ धर्म महामेला किस राज्य से संबंधित है, आंसर कीजिएगा। इसका जो कि आयोजन किया जाता है यह कहां पर किया जाता है बताएंगे। चलिए कहां पर इसका आयोजन किया जाता है ये आप लोगों को बताना है। क्लास को भी सभी के सभी फटाफट से भाई लाइक करते हुए चलिएगा, जिन्होंने कि अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, और सुबह की करंट अफेयर की क्लास भी आप सभी कवर किया करो। चलिए इसमें याद रखिएगा कि इसका जो आयोजन है यह पश्चिम बंगाल में किया जाता है, ठीक है। पश्चिम बंगाल में जात्रा उत्सव का भी आयोजन किया जाता है, ये भी एक यहाँ पर महोत्सव के रूप में मनाया जाता है। साथ ही यहाँ पर दुर्गा पूजा का भी आयोजन किया जाता है। और दुर्गा पूजा की बात कर ले तो भाई इसे फोर्टीन्थ नंबर की 2021 में 2021 में भारत की इंटेंजिबल इंटेंजिबल कल्चरल साइट में भी इसे शामिल किया जा चुका है। कल्चरल हेरिटेज साइट में शामिल किया जा चुका है, जिसमें कि अभी हाल ही में गरबा डांस फॉर्म को शामिल किया गया था, ठीक है। सुबह करंट अफेयर की क्लास में मैंने आप लोगों को ये कराया था, याद है। चलिए आगे बढ़ चलते हैं, द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नौसेना प्रमुख के रूप में आर हरि कुमार का आदेश क्या है? आदेश इन द सेंस की ऑर्डर क्या है, ठीक है, कौन से नंबर का ऑर्डर है ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिए क्या हो जाएगा। हाल ही में अभी 4 दिसंबर को हमारे इंडियन इंडियन नेवी डे के रूप में भी मनाया गया है, याद रखिएगा, नेवी डे के रूप में भी मनाया गया है। इसके साथ ही हमारी जो तीनों आर्मी होती हैं इनके जो कि सुप्रीम कमांडर होते हैं, सुप्रीम कमांडर होते हैं, यह जो भी देश के यहाँ पर राष्ट्रपति होते हैं यानी कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, ये तीनों के ही सुप्रीम कमांडर होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और इनके अगर हम ऑर्डर की बात कर लेते हैं तो यह ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के हैं। अगर हम chief of chief of Indian army की बात करते हैं तो कौन है बताओगे आप लोग, आंसर कीजिए जल्दी से। इसके साथ ही chief of Indian air force की अगर हम बात कर ले तो कौन है, आंसर कीजिएगा फटाफट से, क्या हो जाएगा। चलिए चीफ ऑफ इंडियन आर्मी की बात कर लेते हैं, इंडियन नेवी की बात कर लेते हैं, क्या हो जाएगा। सो यह है मनोज पांडे, क्या हो जाएगा, मनोज पांडे, ठीक है। और चीफ ऑफ एयरफोर्स की बात कर लें तो कौन है, क्या हो जाएगा यहाँ पर, विवेक, क्या हो जाएगा यहाँ पर, विवेक राम चौधरी, ठीक है। चलिए आंसर याद रखिएगा। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित नहीं रहे हैं, बताएंगे। कौन से यहाँ पर व्यक्ति हैं जो कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से रिलेटेड यहाँ पर नहीं रहे हैं, आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा। चलिए मीनू मसानी है, लाला लाजपत राय है, आचार्य नरेंद्र देव है, जयप्रकाश नारायण है। तो इसमें याद रखिएगा कि लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय जो कि है यह कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित यहाँ पर नहीं रहे हैं। लाला लाजपत राय की अगर बात की जाए इनके बारे में, सो भाई Simon commission, Simon commission, Simon commission जब भारत में आया था 1928 में, तो इसके विरोध में यह साइमन कमीशन गो बैक के नारे लगा रहे थे उस समय कहां पर, लाहौर में। क्या हो जाएगा, लाहौर में, जहां पर कि क्रांतिकारियों के ऊपर लाठी चार्ज किया गया था और लाठी के प्रहार से ही इनकी डेथ हो गई थी यहाँ पर साइमन कमीशन गो बैक के नारे लगाते हुए। इसके साथ ही पंजाब नेशनल बैंक के फाउंडर के रूप में भी यह जाने जाते हैं लाला लाजपत राय, और इन्हें पंजाब केसरी के नाम से, क्या हो जाएगा, इन्हें पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। क्या हो जाएगा, पंजाब केसरी के नाम से लाला लाजपत राय को जाना जाता है। राष्ट्रपति के द्वारा साहित्य, कला, विज्ञान आदि क्षेत्र के प्रतिष्ठित व्यक्तियों को राज्यसभा में नामित करने का जो प्रावधान है यह किस देश के संविधान से लिया गया है, ये आपको बताना है। आंसर कीजिएगा। देखो अगर हम राज्यसभा की बात कर लेते हैं तो हमारे राज्यसभा में जो कि मैक्सिमम सीट्स है कितनी है, 250 है। इन 250 सीट्स में से जो कि 238 मेंबर्स हैं यह स्टेट से आते हैं, यह राज्य से आते हैं और केंद्र शासित प्रदेश से आते हैं। बाकी के जो यहाँ पर 12 सदस्य होते हैं यह राष्ट्रपति जी के द्वारा यहाँ पर नॉमिनेट किए जाते हैं, जो कि कौन से फील्ड से आते हैं, जो आते हैं यहाँ पर social work, science, art and literature से आते हैं। तो यही प्रावधान इन्होंने पूछा है कि ये जो प्रावधान है यह किस देश से लिया गया है, बताइए। ये जो प्रावधान है यह किस देश से लिया गया है? सो याद रखिएगा कि भाई यह आयरलैंड देश से लिया गया है। किससे? आयरलैंड देश से बोरो किया गया है। द नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी ज्वालामुखी झील है, बताइए। चार झीलों के नाम आपको दिया गया है, कौन सी इसमें ज्वालामुखी झील है, आंसर कीजिएगा। इस झील की बात कर लेते हैं, 96 96 किलोमीटर यह लंबी है, लॉन्गेस्ट है। कहाँ पर है? केरल राज्य में है। भारत की सबसे लंबी झील के लिए जानी जाती है। चोलुम झील की बात कर लेते हैं, सिक्किम में है, जो कि भारत की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील के लिए जानी जाती है। इसकी बात कर लेते हैं तो भाई यह सॉल्टेड वाटर लेक है। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु राज्य में इसका एरिया आ जाता है। भारत की second largest second largest salted water lake के लिए जानी जाती है। लोनार लेक, लोनार लेक जो कि है यह भारत की रामसर साइट में भी शामिल है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में यह बनी हुई है, जिसे कि रामसर साइट में भी शामिल किया हुआ है। रामसर साइट में भी शामिल किया हुआ है। ये उल्का पिंड के गिरने से बनी थी, जो कि एस्ट्रॉइड्स होते हैं ना, तो उनमें आपस में टकराव की वजह से जो है घर्षण बल पैदा होता है और वह अगर कभी पृथ्वी की ओर आ रहे हैं और पृथ्वी की ग्रेविटी में आ जाते हैं तो ग्रेविटी में आ जाने के बाद पृथ्वी अपनी ओर खींच लेती है। तो इस तरह से उल्का पिंड जब पृथ्वी पर आकर के गिरा तो एक गहरा गड्ढा बना और उस गड्ढे के बनने पर लगभग हजारों वर्षों का समय लगा, तब जाकर के इस लोनार लेक जो है बारिश का पानी वानी इकट्ठा हुआ, तो उससे यहाँ पर लोनार लेक का उद्गम हुआ। ठीक है, याद रखिएगा। इसकी अगर बात कर लेते हैं तो प्रेजेंट टाइम में इसकी एल्गी की वजह से इसका जो पानी है यह पिंक कलर का है। कैसा है? पिंक कलर का दिखाई पड़ता है। द नेक्स्ट है कि भाई किस तिथि को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, आंसर कीजिएगा। किस तिथि को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है? हम्म क्या हो जाएगा? चौदह सितंबर को। चौदह सितंबर 1949 का समय था जब हिंदी को भारत की राजभाषा का दर्जा दिया गया था। राजभाषा का दर्जा दिया गया था और ये मेंशन किया गया आर्टिकल 343 में।
ठीक है, याद रखिएगा, हिंदी भारत की नेशनल लैंग्वेज नहीं है, राष्ट्रभाषा नहीं है, बल्कि राजभाषा है। ठीक है, भारत में लगभग 45 परसेंट के आसपास लोगों की संख्या है जो कि हिंदी भाषा बोलती हैं, जो कि हिंदी लैंग्वेज का प्रयोग करते हैं। बाकी भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग भाषाएं यहाँ पर बोली जाती हैं और इसी दिवस को नेशनल हिंदी डे के रूप में मनाया जाता है। अच्छा, एक यहाँ पर इंटरनेशनल हिंदी डे के रूप में भी मनाया जाता है। बताओगे आप लोग कब मनाया जाता है international Hindi day? International Hindi day की बात कर लेते हैं तो यह 10 जनवरी को मनाया जाता है, याद रखिएगा। क्या हो जाएगा? 10 जनवरी को मनाया जाता है। रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक निम्नलिखित में से कौन सी है, बताएंगे। रूल ऑफ लॉ इंडेक्स जो कि यहाँ पर जारी किया गया था, इसमें भारत की जो कि रैंक है यह कितनी है, ये आप लोगों को आंसर करके बतानी है। अमन ओके, मैं बाइलिंगुअल लिखने के लिए ट्राई करती हूँ, ठीक है। बाकी आप सभी देखो, सुबह सात बजे मेरी करंट अफेयर की क्लास होती है, तो अगर आप लोग लाइव करंट अफेयर की क्लास नहीं कर पाते हो तो ऑफलाइन कवर कर लिया करो। लेकिन बच्चों, अगर आप चाहते हो कि आपके जीके जीए का पोर्शन स्ट्रांग हो तो उसके लिए आपको स्टैटिक फैक्ट भी कवर करने पड़ेंगे, ऑर्गेनाइजेशन, इंपोर्टेंट डे, सबमिट वगैरह, अपॉइंटमेंट वगैरह, ये सभी चीजें, और वो सभी चीजें आपकी कवर होंगी करंट अफेयर से। तो सबसे पहले अगर आप चाहते हैं आपके जीके का पोर्शन स्ट्रॉन्ग बने आपका, तो आपको अपने करंट अफेयर स्ट्रॉन्ग करने पड़ेंगे। तो डेली सुबह सात बजे आपकी करंट अफेयर की क्लास होती है, अटेंड किया करो। और साथ ही ग्यारह बजे ग्यारह बजे अपनी ये मॉक टेस्ट की हम लोग क्लास कर रहे हैं, तो आप लोग डेली मॉक टेस्ट की क्लास से भी जुड़ जाया किया करो, ठीक है। इस क्लास में हम लोग संडे स्पेशल संडे स्पेशल में हम लोग रिवर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस को कवर करेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या आपका आंसर रहेगा। तो भारत की जो रैंक है इसमें सेवेंटी सेवंथ नंबर की रही थी। द नेक्स्ट है कि प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधा का प्रावधान किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया था, किया गया है, ये आपको बताना है। आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा? मातृभाषा का जो कि प्रयोग है यह है किस आर्टिकल के तहत में किया गया है, यानी कि आप अपना एजुकेशन जो कि है अपनी मातृभाषा में यहाँ पर ग्रहण कर सकते हैं। तो किसमें किया गया है? आर्टिकल 350 ए में किया गया है। एसएससी का क्वेश्चन है, एसएससी कुछ यूनिक क्वेश्चंस ऐसे ही ढूंढ ढूंढ करके निकाल करके लेकर के आते हैं। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में उषा मेहता इतनी प्रसिद्ध क्यों है? आंसर कीजिए। उषा का मेहता का नाम आपने सुना ही होगा, तो जरा बताइए कि यह आखिर इतनी पॉपुलर क्यों है, बताएंगे।
आखिर यह इतनी पॉपुलर क्यों है? क्यों? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्होंने जो मैसेज थे, जो सीक्रेट मैसेज थे, उन्हें रेडियो के माध्यम से इन्होंने आ, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर संचालन किया था, जो कि यह कुछ सीक्रेट कोड वगैरह उसमें यूज करती थी और इसी के लिए यह हमारे भारतीय इतिहास में क्रांतिकारियों के लिए जानी जाती हैं। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर रहेगा। भारत का पहला राज्य कौन सा है जहां प्रत्येक परिवार के लिए कम से कम एक बैंक खाता सुनिश्चित किया गया है? आंसर कीजिएगा, यह कौन सा भारत का सबसे पहला राज्य है जिसने कि अपने नागरिकों के लिए, अपने नागरिकों के मतलब फैमिली के लिए, प्रत्येक नागरिक के लिए नहीं बल्कि पर फैमिली, फैमिली के लिए किया है, तो क्या हो जाएगा, यह है केरल राज्य। क्या हो जाएगा, केरल राज्य। केरल राज्य की बात करें तो भाई यह लिटरेसी रेट में भी, लिटरेसी रेट यानी कि साक्षरता दर में भी यह सबसे आगे है और सेक्स रेशो की बात कर लेते हैं तो यह इसमें भी यानी कि लिंग अनुपात में भी सबसे आगे है और एजुकेशन में भी यह सबसे आगे है, यानी कि शिक्षा में। ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ चलते हैं द नेक्स्ट. निम्नलिखित में से कौन सा टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ये आप लोगों को बताना है। कौन सा टाइगर रिजर्व है जो कि कहां पर अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ये आपको बताना है। चलिए वाल्मीकि नेशनल पार्क की बात कर लेते हैं, कहां पर है? सो यह है बिहार में। बिहार में सिर्फ एक ही नेशनल पार्क है जो कि है वाल्मीकि। ठीक है, इसके साथ ही जिम कॉर्बेट की बात कर लेते हैं, उत्तराखंड राज्य में है। भारत के सबसे पहले first national park of India के लिए भी यह जाना जाता है। ठीक है, नामदफा की बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा कि यह कहां पर है, अरुणाचल प्रदेश में है। ठीक है, याद रखिएगा। और दुधवा की बात कर लेते हैं, कहां पर है दुधवा? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में भी सिर्फ एक ही नेशनल पार्क है और वह है दुधवा। मैं नेशनल पार्क की बात कर रही हूँ, ओनली पार्क नहीं, नेशनल पार्क यानी कि राष्ट्रीय पार्क की बात कर रही हूँ। तो उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक ही है। आगे आ जाते हैं, हरीश चंद्र मुखर्जी किस पत्रिका के संपादक हैं बताएंगे। हरीश चंद्र मुखर्जी निम्न में से किस पत्रिका के संपादक के लिए जाने जाते हैं, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। फटाफट से सभी के सभी आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे, क्या आपका आंसर जो कि है यहाँ पर रहेगा। चलिए जल्दी से बताएंगे क्या आपका जो कि आंसर है यहाँ पर आपका जाएगा। सी ओके, चलिए बाकी सभी भी आंसर करके बताएंगे क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्या आपका आंसर जो कि है जाएगा। चलिए सो, बात कर लेते हैं यहाँ पर क्या रहेगा। देखो अगर मैं बात करूं यहाँ पे पायनियर मैगजीन के बारे में तो जॉर्ज एलन जो कि है इसके फाउंडर के रूप में यहाँ पर जाने जाते हैं। क्या हो जाएगा यहाँ पर? जॉर्ज एलन, जॉर्ज एलन जो कि है इसके फाउंडर के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। हिंदू देशभक्त की अगर हम बात कर लेते हैं तो यह हरीश चंद्र मुखर्जी के द्वारा एडिट की गई मैगजीन है, ठीक है, याद रखिएगा। इसके साथ ही अगर हम यहाँ पर किसके बारे में बात करें, वंदे मातरम, तो बताओगे कि वंदे मातरम जो कि मैगजीन है यह किसकी रही है, बताइए जरा। वंदे मातरम अगर हम मैगजीन की बात कर लेते हैं, वंदे मातरम, इसके बारे में तो काफी बार पूछा जाता है, तो आंसर कीजिएगा कि भाई यह किसकी है। वंदे मातरम अगर हम सॉन्ग की बात करें, अपने नेशनल सॉन्ग की बात करें, तो इसकी जो रचना है यह की गई है बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा। लेकिन वंदे मातरम अगर न्यूज़पेपर की बात की जाए तो यह अरबिंदो घोष। अगर हम न्यूज़पेपर की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, अरबिंदो घोष, अरबिंदो घोष रहे हैं, ठीक है। चलिए द नेक्स्ट आगे बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन पर कि भाई जनगणना संगठन किस मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, आंसर कीजिएगा। अगर बुक की बात करें कि वंदे मातरम गीत की रचना किसने की है, यानी कि सॉन्ग की, सो बंकिम चंद्र चटर्जी की जो रचना रही है आनंद मठ, उससे लिया गया था। आंसर करेंगे फटाफट से, क्या हो जाएगा कि आपको बताना है सेंसस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कि भाई किस मिनिस्ट्री के अंडर यह काम करता है। तो याद रखिएगा कि भाई यह होम मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है। सबसे पहले जो हमारे होम मिनिस्टर रहे हैं यह सरदार वल्लभ सरदार वल्लभ भाई पटेल रहे हैं, सभी जानते ही हैं, ठीक है। और अगर हम करंट टाइम की बात कर लेते हैं तो करंट टाइम में कौन है, अमित शाह। करंट टाइम में कौन है, अमित शाह है, जो कि गांधीनगर से सांसद हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर, आंसर कीजिएगा। कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम किसकी अध्यक्षता में गाया गया था, आंसर कीजिएगा। सबसे पहली बार जो कि वंदे मातरम गीत है यह कोलकाता में 1896 में सेशन हुआ था, सो सबसे पहली बार यहाँ पर गाया गया था। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। साथ ही ये भी याद रखिएगा कि हमारा जो नेशनल एंथम है जनगण मन, सबसे पहली बार 1911 में कांग्रेस के सेशन में गाया गया था और इस समय भी कांग्रेस का जो सेशन है यह कलकत्ता में ही हुआ था, ठीक है। चलिए, और इस समय जो इसके अध्यक्ष हैं यह रहीमतुल्ला, क्या हो जाएगा, रहीमतुल्ला एम सयानी अध्यक्ष इसके रहे थे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर फटाफट से आ जाते हैं। वैज्ञानिक नमूनाकरण विधियों को नियोजित करके सामाजिक आर्थिक डेटा एकत्रित करने के लिए राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन की जो स्थापना है यह कब की गई थी? यानी कि नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब की गई है ये आप लोगों को बताना है। याद रखिएगा 1950s में न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और 1950 में इसका गठन किया गया था। द नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने मानकों के माध्यम से विज्ञान सीखना पहल शुरू की थी? आंसर कीजिएगा, किसके द्वारा इस पहल की शुरुआत की गई थी, ये आप लोगों को आंसर करके बताना है। चलिए, ये जो पहल लॉन्च की गई थी कि लर्निंग साइंस थ्रू स्टैंडर्ड्स, इसकी शुरुआत किसने की है? बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा? भारतीय मानक ब्यूरो, यानी कि क्या हो जाएगा आपका bureau of India standards, BIS के नाम से इन शॉर्ट इसको जाना जाता है। फॉलिक एसिड निम्नलिखित में से किस विटामिन का रासायनिक नाम है? बताइए, किस विटामिन के रासायनिक नाम के लिए जाना जाता है फॉलिक एसिड? क्या हो जाएगा? बी इलेवन। क्या रहेगा? बी इलेवन। बाकी विटामिन के साइंटिफिक नेम के ऊपर मैं प्रॉपर एक सेशन आपका ले चुकी हूँ, आप लोग यूट्यूब पर वीडियो को सर्च करके चीजों को कवर कर सकते हैं। भारत में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत 2011 कितना है ये आप लोगों को बताना है। शहरी जनसंख्या का जो कि प्रतिशत रहा है 2011 के अनुसार यह कितना रहा है? बिल्कुल सही बात है, क्या हो जाएगा? 31.16%। बहुत सही शो, सही आंसर किया है। चलिए क्या हो जाएगा? 31 यानी कि इकतीस दशमलव एक छह प्रतिशत यहाँ पर रहा है। वर्ष 2023 में संपन्न निम्नलिखित प्रमुख सैन्य अभ्यासों में से कौन सा भारत और जापान से संबंधित यहाँ पर नहीं है? आंसर कीजिएगा। इनमें से कौन सी एक्सरसाइज है जो कि भारत और जापान के बीच में यहाँ पर नहीं की जाती है? आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा? देखो, धर्म गार्जियन की बात कर ले, सैन्योमित्री एंड वीर गार्जियन की बात कर ले, ये तीनों के तीनों अभ्यास भारत और जापान के बीच में आयोजित किए जाते हैं, लेकिन साइक्लोन आयोजित नहीं किया जाता है। हाल ही में भारत की जो एक्सरसाइज है यह विन बैक्स 2023 का आयोजन चल रहा है भारत, और ये जो आयोजन है यह है वियतनाम एंड भारत देश के बीच में इस एक्सरसाइज का आयोजन हो रहा है, जो कि वियतनाम की कैपिटल है ना हनोई, क्या हो जाएगा? हनोई। यहाँ पर इसके फोर्थ नंबर के एडिशन का आयोजन चल रहा है। ये मैं आपको अभी हाल ही में जो चर्चा में है ना विनबैक्स, सुबह करंट अफेयर की क्लास में भी मैंने आपको कराया था, अगर आपको याद हो तो, तो इसमें ध्यान रखिएगा। द नेक्स्ट है यहाँ पर संविधान की प्रस्तावना में सभी शक्तियों का स्रोत क्या है, यानी कि कौन है, ये आप लोगों को बताना है।
चलिए, प्रस्तावना में, संविधान की प्रस्तावना में सभी शक्तियों का जो कि स्रोत है यह कौन है, ये बताइए। राष्ट्रपति या प्राइम मिनिस्टर है या फिर we we the people of India या फिर गवर्नर है। अब देखना इसमें मैक्सिमम, या क्या बात है, आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर किया है। मुझे लगा था कि मैक्सिमम लोग गलत आंसर करेंगे। हम भारत के लोग, we the people of India, ये प्रियम्बल में दिया गया है। निम्नलिखित में से किस पुस्तक को वर्ष 2022 के लिए व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है? आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए बताएंगे क्या हो जाएगा यहाँ पर, आंसर कीजिएगा और सेशन को भी सभी के सभी लाइक कर दीजिएगा। याद रखिएगा क्या हो जाएगा, यह है पागल खाना और किसकी रचना है? ज्ञान चतुर्वेदी। क्या हो जाएगा? ज्ञान चतुर्वेदी, यह ज्ञान चतुर्वेदी की रचना है। ठीक है, बाकी व्यास सम्मान की बात कर लेते हैं। व्यास सम्मान के बारे में एक बार चीजों को जरा यहाँ पर जान लीजिएगा। व्यास सम्मान, ठीक है, व्यास सम्मान की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसकी जो शुरुआत है यह 1991 में हुई है बाय बिरला फाउंडेशन के द्वारा। बिरला फाउंडेशन के द्वारा यह दिया जाता है व्यास सम्मान। ठीक है, ये हर वर्ष ही दिया जाता है, लेकिन ये सिर्फ हिंदी लिटरेचर में दिया जाता है, हिंदी लिटरेचर में दिया जाता है। जिसे भी यह दिया जाता है उसके लास्ट टेन इयर्स की, लास्ट टेन इयर्स की परफॉर्मेंस को देखते हुए उसे दिया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, इसके अंदर अगर मैं प्राइज मनी की बात करूं, कितनी इसके अंदर प्राइज मनी दी जाती है, तो इसके अंदर चार लाख रुपए प्राइज मनी के तौर पर दिए जाते हैं व्यास सम्मान के अंदर। ठीक है, याद रखिएगा। जी शंकर कुरूप को सबसे पहली बार, सबसे पहली बार जो कि दिया गया था ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, याद रखिएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार। द नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन कि भाई इसरो के द्वारा कौन सा भारतीय रोबोट विकसित किया गया है? आंसर कीजिएगा। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन 15 अगस्त 15 अगस्त 1969 में इसका फॉर्मेशन हुआ है। इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे सो बेंगलुरु में है, बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। प्रेजेंट टाइम में इसके आ, मतलब एज अ चेयरपर्सन की बात करें कि सेक्रेटरी जनरल की यहाँ पर अगर बात की जाए सो यह है कौन है? एस सोमनाथ है। ठीक है, इनसे पहले कौन थे? के शिवान थे। और याद रखिएगा कि हाल ही में इन्होंने व्योमित्र रोबोट को विकसित किया है। किस लिए विकसित किया है? किस लिए विकसित किया है? ताकि यह गगनयान मिशन, गगनयान मिशन जो कि है यह है भारत का एक ह्यूमन मिशन है जिसके तहत में भारत स्पेस में मानव को भेजेगा। तो सबसे पहले इसमें व्योमित्र रोबोट को, रोबोट को स्पेस में भेजा जाएगा। रोबोट को स्पेस में भेजा जाएगा कि भाई वह स्पेस में जाने के बाद ठीक ठाक वापस आ सकता है कि नहीं आ सकता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो इसलिए इन्होंने एक ह्यूमनॉइड रोबोट को विकसित किया है जो कि व्योमित्र है। क्लियर है चीजें? चलिए, तो ये लास्ट जो कि है भाई, ये आपका था आज का यहाँ पर लास्ट लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। इसके साथ ही आप जरा यहाँ पर याद रखिएगा कि भाई अभी अनअकैडमी पर आप लोगों के लिए मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है कि अदर जगह अगर आप यहाँ पर कोर्सेज लेते हैं तो उसमें सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को तीन महीने के लिए बैच कंप्लीट करा दिया जाता है, देन आप एक साल तक उससे ही रिपीट करके पढ़ते हो, या फिर छह महीने तक आप लोगों की क्लासेस दी जाती हैं, या फिर एक साल से ज़्यादा की उसकी ड्यूरेशन नहीं होती है। भले ही उसका जो प्राइस है आपको कम देखने के लिए मिले, बट यहाँ पर क्या है कि आप लोगों का जो कि Subscription है, अगर आप दो साल का Subscription ले रहे हैं तो छह महीने आपको फ्री पढ़ने का मौका मिल रहा है, और ये तीस महीने जो आपको क्लास मिलेगी, थर्टी मंथ्स जो आपको इसमें क्लास मिलेगी वो आपको प्रॉपर लाइव क्लास मिलेगी, यानी कि एक तरह से सिर्फ आपको अपना एक एक्सेस कार्ड लेना है। उसके बाद आप तीस महीने, देखिए ढाई साल का समय होता है, मतलब बिल्कुल परफेक्ट हो जाओगे। एक बार का इन्वेस्टमेंट है एंड उसके बाद कंप्लीट, चाहे आपका मैथ है, रीजनिंग है, जीके जीएस है, आपका जो भी सब्जेक्ट है एसएससी के एग्जाम्स को लेकर के, जिसमें कि आप ssc gd का आपका कोर्स स्टार्ट हो चुका है, एमटीएस की आप तैयारी कर सकते हैं, सीएचएसएल के लिए आप ले सकते हैं, सीपीओ की आप तैयारी कर सकते हैं, एंड आप सीजीएल के लिए भी, स्टेनो के लिए भी, एसएससी के जितने भी यहाँ पर एग्जाम्स हैं इन सभी का आपको एक्सेस मिल जाएगा एक बार के अपने Subscription में, ठीक है। तो आप लोग मेरे कोड को यूज करते हुए, ये मेरा कोड है जो कि है Sonam Tyagi, यानी कि SOTY, इस कोड को यूज करते हुए आप लोग यहाँ पर 11 से 16 दिसंबर के बीच में ही या तो आप एक साल का Subscription ले सकते हैं, 2599 में आपको दिया गया है, या फिर आप दो साल के Subscription में तीन, तीस महीने यानी कि ढाई साल तक का Subscription ले सकते हैं 2000 यानी कि दो हजार आठ सौ निन्यानवे रुपए में। और इसके बाद आप बिल्कुल आपको किसी भी चीज के लिए, ना तो टेस्ट सीरीज के लिए, ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना होगा। इवन आपको कुछ क्यूज वगैरह भी मिलते हैं और भी एक्स्ट्रा चीजें मिलती हैं, टीचर्स की लाइव क्लासेस भी होती हैं। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो कि आपको अपने Subscription के बाद यहाँ पर अपनी पढ़ाई की, अपनी तैयारी के लिए आपको मिल जाते हैं। तो अभी सिर्फ 11 से लेकर के 16 दिसंबर के बीच में आप लोगों के लिए ये ऑफर चल रहा है, तो आप लोग भाई इस ऑफर को गेन करते हुए यहाँ पर ले सकते हैं बैच को, ठीक है। इसके साथ ही भाई आप लोग यहाँ पर देखिएगा कि अभी जो अपनी क्लास यहाँ पर चल रही है, क्लास के डिस्क्रिप्शन में जब आप जाएंगे क्लास के डिस्क्रिप्शन में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आप लोगों को मेरी स्पेशल क्लास का लिंक मिलेगा, ठीक है। ये देखिएगा यहाँ पे फॉलो Sonam Tyagi और अनअकैडमी, आप लोग इस लिंक पर क्लिक करके मुझे यहाँ पर अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां पर कि सुबह 10 बजे और शाम को 8 बजे अपनी क्लास होती है, ठीक है। इसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना है, सिर्फ आप अपना नंबर रजिस्टर्ड कर सकते हैं और फिर वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। और ज्वाइन किस लिए? क्योंकि अनअकैडमी की जो स्पेशल क्लास होती है जिसमें आपको कुछ भी पे नहीं करना है, यहाँ पर हम लोग पोल के थ्रू क्वेश्चंस करते हैं, यानी कि एक तरह से जैसे कि आप टेस्ट देते हो तो टेस्ट में क्या होता है, जो आपका सही क्वेश्चन होता है वो आपका मार्क हो जाता है, जो गलत क्वेश्चन होता है वो it means कि आपके वो गलत हो गए। तो ये जो पोल के थ्रू हम क्वेश्चंस करते हैं ना, इसमें आपको ये पता चल जाता है कि आपने कितने क्वेश्चंस सही करे हैं। तो वो लास्ट में आपको ना अपनी एक एक्यूरेसी रेटिंग देखने के लिए मिल जाती है कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं, और ये सभी टीचर्स की क्लास में आपके लिए रहता है। तो आप लोग यहाँ पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी क्लास शाम को 8 बजे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की रहती है, तो आप डेली मुझे शाम को 8 बजे यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी की स्पेशल क्लास में, जिसमें कुछ भी आपको पे नहीं करना है, ठीक है। चलिए फिलहाल इस सेशन को यहाँ तक रखते हैं। बिल्कुल आपको पीडीएफ के लिए भी बता देते हैं। चलिए एक मिनट रुकिएगा, पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को स्कैनर दे देती हूँ और आप स्कैनर से स्कैन करके इस लिंक से ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल को, ठीक है। इससे आप लोग यहाँ पर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। सुबह करंट अफेयर की भी मिल जाएगी, सुबह करंट अफेयर की पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। एंड आपको जो कि 11 बजे की क्लास की पीडीएफ है ये भी मैं आप लोगों को यहाँ पर अपलोड करा दूंगी। कल की पीडीएफ भी बाकी है, कल की पीडीएफ भी मुझे आप लोगों को अपलोड करानी है, ठीक है। अच्छा चलिए सभी के सभी सेशन को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग अब अपनी सेशन में। साथ ही भाई एक सेशन को और ये यहाँ पर आप लोग कवर कर लेना। मैंने आप लोगों के लिए एक जम्मू कश्मीर का सेशन किया था, हम्म यहाँ पर देख लीजिएगा लाइव सेशन में एक बार। सो, आप जानते हैं आर्टिकल 370 को लेकर के काफी चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में, तो कल मैंने आप लोगों के लिए जम्मू कश्मीर के ऊपर यहाँ पर ये सेशन किया है, जिसमें कि कंप्लीट चीजें मैंने यहाँ पे कवर करा दी हैं। कितने जजेस की पीठ बैठी थी, कौन कौन से जज थे, आर्टिकल 370 में क्या है, कश्मीर को लेकर के क्या है, तो वो सभी की सभी चीजें मैंने इसमें आपको बता दी हैं। क्योंकि ऑफकोर्स आपको आने वाले टाइम में, क्योंकि ये एक अपने आप में एक मुद्दा है, ठीक है, आर्टिकल 370 का हटना और इसका अब बरकरार रहना कि ये मतलब जो डिसीजन लिया गया था संसद के द्वारा वही इंप्लीमेंट रहेगा। ये भी सीजेआई के द्वारा फाइनल डिसीजन दे दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो आप लोग सभी की सभी चीजें आप लोग यहाँ पर कवर कर लीजिएगा। मैंने पॉइंट टू पॉइंट चीजें आप लोगों को करा दी हैं, ठीक है। चलिए सो फिलहाल इस सेशन को हम लोग यहाँ तक ही रखते हैं। मिलते हैं अब हम लोग अपनी सुबह 7 बजे करंट अफेयर की क्लास में। सेशन को लाइक कर दीजिएगा। So thank you students and जय हिंद, जय भारत।